वेल्कम बेक एब्रीबन स्वाधत करता हूं मैं आपके अपनी चैनल पर केमिस्ट्री एक्टा में और आज की इस वीडियो में हम लोग डिसकस करने वाले हैं जनल इंट्रोड़क्शन और उसके बाद हर एक अला-अला वीडियो में लेक्के आने वाला हूँ आपको के लिए म मिलने वाली है चलिए स्टार्ट करते हैं कि what are the commercial cells देखिए एक commercial cell should fulfill the foreign requirement कोई भी commercial cell जो होती है उसके लिए कुछ conditions को fulfill करना चाहिए अगर condition fulfill करेगी तब भी उसको commercial cell की category में रख सकते हैं देखिए जैसे it should be compact compact होनी जेए light weight and small in size देखिए बिलकुष seal होनी जेए compact होनी जेए कोई leakage नहीं होना जेए weight layers होनी जेए मतलब भूत हर्की होनी जे light weight होनी जेए और small in size छोटी से छोटी होनी जेए जितना possible होता है छोटी होगी light weight होगी और compact होगी तब ही cell को हम commercial cell की category में रख पाए नहीं जेए it should be provide power for a longer period और यह लंबे समय तक के लिए आपको पावर देनी चाहिए मतलब इसको नॉर्मली बोलते है बैक अप इस बैटरी का जो बैक अप है ना वो कापी जादा होना चाहिए छोटी के साब से इसकी duty जादा होनी चाहिए लोड ले सके बैटरी तो यह सब longer period के लिए काम बने जाए ऐसा नहीं है कि हमने बैटरी नी साल दो साल में खराब हो जाए बैटरी की लाइफ at least 3-4-5 साल होनी चाहिए इस शुद्भी रिचार्जिबल थे कि चितनी भी commercial cells होती है वो सभी की सभी रिचार्जिबल होती है हम लोग camera बेटरी शुद नालते है वो भी रिचार्जिबल डालते है बहुत सारी जगे यह जारी रिचार्जिबल cells का अस्तिमाल होता हमारे गर में इनमटर होते हम आप वोल्टेज है वो कभी भी वेरी नहीं कर दीजिए वो हमेशा आपको सेम मिलना चाहिए अगर बैटरी का वोल्टेज वेरी करेगा तो बैटरी विकार होगी आपको की commercial cell की category में क्या वो किसी भी cell की category में नहीं आएगी क्योंकि आपकी device appliances उसे properly काम नहीं कर पाएंगे और आ यह थी कुछ condition जिसको हम commercial cell है बैटरी के internal लगते हैं जिससे हमारी commercial cell है बैटरी की condition फुर्फिल होती है अगर यह साज़े condition को ही फुर्फिल करती है बैटरी तो हम कह सकते हैं that was the commercial battery the commercial cell of three types commercial cell होते है वह three types की होती है शबते हैं इसको primary battery होते है secondary cell इसको बेटरी भी होते हैं ऑफ तिससरी होती होती है देके प्राइमरी जेल आपको बता दू कि प्राइमरी सेल एशी इसी होती है नोन रिचार्जिबल डूबारा से चार्ज नहीं कर सकते हैं से यूजेन थ्रोगेटरी आपने तो ब्रीकित वीडियो में अपर कि रहें गोर्ड करें एक मिलेंगी नाएं डायर चुर्र एप एक मिलें इसके अंदर आपको ड्राइज सेल मिलेगी मत्री सेल ठीक है दूसरी है सेकेंड़ी सेल क्या होती ही जिसको बार बार यूज करें बार बार रिचार्ज कर सकें अगर ऐसी सेल को अमिशनदी करें तो इसके ब्रांड चोती है स्की फ्यूल सेल कि ऐसी सेल जिसके अंदर फ्यूल का इस्तेमाल करके एलेक्टेशी को जडिट के लाता है तो आए बात करेंगा कि आगे आने वाले वीडियो में सब के साथ सेबरेटली तो आपको कहीं मच चाहिए वीडियो को लाइक करिए शेयर करिए साथ में जो लोग नए है चैनल को प्ल